तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आपको बहुत सार इंपोर्टेन अपडेट बताने जा रहा हूं इंडियान फुट्बॉल रिलेटेड आई से लिलेटेड आई लिग रिलेटेड तो अगर जानना है तो इस वीडियो कहां तक जरू देखते रहना बहुत सार अपडेट मैं आपको अगर पता नहीं है तो पेज का लिंक आपको देशन पर मिल जाएगा अब लोग जाकर पेज को फोलो कर लीजिए क्योंकि मैं वीडियो सभी दिन नहीं बना पा रहा हूं इसलिए वह पर कुछ थोरा थोरा अपडेड में आपको देता रहोंगा तो जरू फोलो कर ल लिए कि यांग टालेंट को साइन कर लिया है जिनका नाम है गया मार नेकुम लाश्ट टेम राइस्टेंट के दर से खेल ला था आई लीग में और लगभाग 75 लाग का एक टैंसफर फी देकर मुझे यहां पर पता चल लाए कि मुंबई श्रीफ ने उनको खरीदा है एक ट लिए और उनको यहां पर पिक किया गया था तूरन काप में 5 अफ्रियांस पैंके पास 2 गोल था और एक एसस्ट भाय सीजन गया था इसके लाप अगर आलिकि में बात कर तो अभी ताख 4 अफ्रियांस से इनके नाम और एक गोल भी इन सब्सक्राइब नेक्स्ट अपडेट आ रहा है इनको अप्रोच किया था लेकिन जो प्लेइंग टाइम है उसके चलते कहिना कहीं ओचना इप्सी को कॉंसिडर क्या है यानि कि इम्रान खान आप भाई नॉचिन डिप्सी को छोड़ कर जा रहा है इस चेल नाइन इप्सी में 27 साल का एक लेट विंगर है अभी तक आई सेल में नॉचिन डिप्सी के तरफ से इन्होंने दस एप्रियांस किया है और नॉचिन डिप्सी की इलावा एन नेरोकर के साथ भी जुरा हुआ था उसके बाद गोकुलम करला एपसी के साथ भी जुरा ह हुआ था तो एक बहुत अच्छा खिलारी है नॉचिन डिप्सी के लिए खास करके लास सीजन से अभी तक बहुत अच्छा योगदान दिया है इस इसके बाद नेक्स्ट अब्लेट आ रहा है औरी से के तरफ से औरी से ने तनकधर वाग को ओफिस्याली साइन कर लिया है ज आस्ट में इंडियान रोज के साथ जुरा हुआ था अब सिट हो चुका है औरी साइट सी में नेक्स्ट अपडेट आ रहा है एक के महन बागान के तरफ से एक स्वाब डिल मैं आपको कली हिसका अपडेट दे दिया थैग स्वाब डिल हुआ है एक पहले इन दोनों के बीच स्वाब डिल हुआ था एक सीजन पहला आप पता होगा और इस सीजन में फिर से उसको दोबारा दोहरा आए जा रहा है लेनी रोडी को जा रहा है इसको कवर कर दिया तो इसलिम आप कराऊं के इस्ट्रग्रम पर फोलो कर लिए इसके बाद चले हम नेक्स्ट बात कर लेते ह एक और बड़ाब डेट के बारे में एक कि मोहन बागन के एक को लेकर एक बहुत ही बड़ा रहा है क्योंकि एक साल का फिर से कॉंट्राक एक्स्टेंशन हो सकता है वन फरंडों का इनिकी मोहन बागन के हेट कोच के रूप में अभी डिसकसिन चल रहा है इसकी उपर वन कह आए कि मुझे और थोड़ा टाइम दिया जाए मैं और भी बहतर कर सकता हो इस टीम के साथ तो थोड़ा बहुत यहां पर अभी बातचीत चल रहा है तो डिल कॉंट्रेक्ट एक्स्टेंशन यहां पर होगा इसके बाद नेक्स्ट अपड़िट आ रहा है नौश्ट नाइड पार्ट था जब 2019 में मोहन बागन ने अई लिग को हासिल किया तो जो इसके सीजन में होगा लेकिन जीता था आई लिग तब भाई बहुत ही बढ़िया यहां पर उन्हें ने खेल दिखा था उसके बाद से बहुत सारा चाहने बाला उनका बन गया है इंडिया में और कुछ से सुनाई दे रहा है कि एसल में सिफ्ट होगा लेकिन सेसन में फाइनली वा आई समय सीप्ट हो गया है खेले का नौश ने डिप्सी के तरब से स्पैनिस ख्लारी है बतीस साल इनका उम्रे में पूजिसन है सेंटर विट फिल्ट मोहन बागन के तरब से खेल खेल था उसके जाहा भी तक अफिसल अप्डेल नहीं आया लेकिन उनका स्टार्ट हो चुका है कल ही ओ गोहटे पोहच गया था इस तरह के का अपडेट है हमारे पास चली देखते हैं कितनी देर में ओफिस्याल होता है लेकिन भाई बात सब कुछ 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 हो चुका है और जोइन कर ल रहा है इसके बाद नेक्स चले हम बात कर लेते हमारे नेसलन टीम के बारे में तो हमारा नेसलन टीम भाई डब्लूए एफ़ेप का जो लिग होता है वहां पर खेलने जाने वाला था इन्विटिशन आया था मैं वर्स्ट एसे फेडरेशन के बात करा हूँ जहाँ पर पर Laboratory बैटेशन चाहिए लेकिन इंडिया के ऊपर उन्होंने थाईवल измен के इंडिया में आपकोग mez मलेसिया का उनका जो एक नेसेनल कप होता है वहां पर इंडिया साएध कर सकता है AIFF ने यहां पर मलेसिया के फिडरेशन के साथ वाचित कॉंप्लिट कर लिया है अगर इस दफा होता है तो इंडिया जरूर भाग लेगा एक दम कंफरम हो चुका है लेकिन कब होगा अभी तक बाइस का डेटा में पता नहीं चला है इसके बाइचले हम बात कर लेते हैं अंडर 17 टीम के बारे में तो अंडर 17 टीम अभी कुछ भाई फिफा फिनली खेल रहे कुछ दिन पहले ओ गया था यूवी का अंडर 20 के साथ खेलने के लिए लेकिन उजबिकिस्तन को उन्होंने भाई दो गोल से हरा आया है तो इंडिया का जो अंडर 17 टीम के बहुत अच्छा खेल रहा है उजबिकिस्तन के अंडर 17 टीम को उन्होंने दो गोल से हरा आया था गोवा के तिलग मैदन स्टेडियां पर मैच हुआ था यूटीव पर लाइप वहाँ पर आपको मिल जाएगा इसके बाद चलिए हम नेक्स्ट बात कर लेती है जो संदीप सेंग है और इपसी और मैच हुआ था वहाँ पर चोटिल हुआ था तो इनका इंजरी अपडेट आया है सुनाई दे रहा है कि इंजरी बहुत ही ज्यादा खराब है तो रूल आट ह हो सकता है इस सीजन में साहिद आपको केलब से तरफ से फिर से इस सीजन संदीप सेंग फामिस करते हुए नजर नहीं आएगा उनके साथ एक किसी गौका खिलारी का जो हिट क्लास हुआ था तो नाम साहिद सेवियर गमा या किसके साथ हो अभी मुझे याद नहीं आ रहे है है लेकिन बहुत ही खतनक तरिके सर्वाई हेट टू हेट क्लास हुआ था यहां पर जहां पर संदीप सर्मा ज्यादा चोटिल हुए उनको स्टेचर आप भी क्या गया था आपको साहिद देखने को मिला होगा और चलिए इस मैच के बार में हम लोग छोटा सा बात कर लेती ह है पर तो इपसी गवाँ ने बहुत ही जवर्द स्टेल कि इस मैच पे खेला है के लोग इसी को तीन एक से हराया है एक जो पनाल्टी थभाई और रिफ्री का विल्कुल भाई यहां पर बहुत ही बड़ा गलती हो गया था कि इसी गवाँ को यहां पर एक पनाल्टी दिया था जिसके चलते एक सुने से भरत ले लिया था वहां पर गुरेट सेना ने एक बहुत ही अच्छा पनाल्टी लगाया था लेकिन क्या करें भाई यहां पर रेफ्री का गलती है कोई भी टाच नहीं था पीछे से किसका साइज ब्रांडन को ग्राया जाता और हम पर रखी व सब्सक्राइब कम बैक भी क्या था सेकर हाप में एक गोल लगा कर दिमांत अकोस के तरब से लगाया था तो कुछ टाइट सा मैच हमें नजर आया बहुत सारे इंजिरिया में देखने को मिला लेकिन मैच बहुत है अच्छा था और जो इसका पहला फिक्षर था के लगान प से बीच और फैनों का जो क्लास इभाई एपसी गो आपको सोचल मीडिया पर भी नजर आ रहा है और अब फिल्ड में तो 5050 हो चुका है अब लोगों का भी क्या कहना है इस मैच को फर कमन करके जरू बताना फिलहाल के लिए इस वीडियो कहीं पर एंप कर रहा हूं आपको बहुत बश्तों के लिए अगर आपको वीडियो अच्छा लग है तो लाइक जरू कर दीजिए अपनी दोस्तों चीजिए बारा में पते चला और आपने अपने चला नहीं क्या है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद आपने कर दीजिए जब यह में भीडिया झाल